जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष प्रोग्राम में आज का उपाय। मैं हूं आपके साथ आचार्य राज मिश्रा। कैसे बनेगा आज आपका दिन सुंदर, कैसे होंगी आपकी आज की जो मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण, किस प्रकार आज के दिन को प्रसन्नतापूर्वक आप व्यतीत करेंगे, इन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए हम आपके लिए प्रतिदिन लेकर के आते हैं आज का विशेष उपाय। आप किसी भी राशि के हैं, किसी भी नक्षत्र के हैं, किसी भी लग्न के हैं, किसी भी जाति से हैं, किसी भी समुदाय से हैं, किसी भी धर्म से हैं, अगर आप इन उपायों का प्रयोग करते हैं तो निश्चित रूप से अपने दिन में आने वाली दिक्कतों को दूर करके अपने दिन को बहुत सुंदर बना पाते हैं। मैं पिछले कई सारे कार्यक्रम में इस बात की चर्चा कर चुका हूं कि प्रतिदिन एक देवता का दिवस होता है, उस देवता का पूरा जो प्रभुत्व है वो पूरे दिन पर होता है। अगर हम उस देवता को प्रसन्न कर लेते हैं उस दिन, तो ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत हमारा पूरा दिन प्रसन्नतापूर्वक व्यतीत होता है। हमारे ऐसे कार्य जिन पर हमें भरोसा नहीं था कि ये कार्य हमारे हो सकते हैं, वो भी कार्य हमारे सफलतापूर्वक पूर्ण हो जाते हैं। तो वो आज का सुंदर उपाय, वो आज का बेहतरीन उपाय मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। आप सभी लोग नोट कीजिए और इस उपाय को कीजिए, आपका दिन बेहतर होगा। कैसे करना है आज का उपाय? आज के जो दिन के देवता हैं, इंद्र अग्नि देवता का आज दिवस है। इनकी प्रसन्नता हमारे दिन को सुख समृद्धिमय पूर्वक बनाने वाली होगी। क्या करना है आपको? थोड़ा सा आग घर में अगर जला सकते हैं, आजकल ठंड है, वैसे आग सभी लोग जला ही रहे हैं, अगर जलाते हैं तो बेहतरीन है, नहीं है तो गैस इत्यादि जला करके और थोड़ा सा चीनी ले ले या थोड़ा सा गुड़ ले ले। अगर घर में रोटी इत्यादि या पूड़ी इत्यादि बना है तो उसके साथ थोड़ा सा बना ले और मिला ले। तीन बार तीन आहुति छोटी छोटी लेनी है। आग जलाया है तो उस पर, नहीं तो गैस पे ही बहुत छोटी छोटी तीन आहुति, और बोलना है ओम अग्निदेवाय नमः स्वाहा, ओम अग्निदेवाय नमः स्वाहा, ओम अग्निदेवाय नमः स्वाहा। इस प्रकार की तीन आहुतियां आज हमें डालनी है इस प्रकार बोलते हुए। और उसके बाद दिन में जो महत्वपूर्ण कार्य है उसके लिए मन में प्रार्थना कर लेनी है। ये उपाय आपके दिन को तो सुखमय बनाएगा ही। अगर परिवार में कलह कलेश इत्यादि रहती है, परिवार में दिक्कतें रहती है, तो वो कलह कलेश इत्यादि भी खत्म होगी, परिवार में प्रसन्नता होगी, जीवन और दिन दोनों सुख समृद्धियों से आपका परिपूर्ण हो जाएगा। आप लोग प्रसन्न रहे, आपका जीवन सुखमय रहे, आप लोग जीवन में आगे बढ़ते रहे, यही हमारी शुभकामना है आप सभी के लिए। आप लोगों का जीवन बेहतर हो, आप लोगों पर परमात्मा का आशीर्वाद बना रहे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। कल के उपाय पर फिर हम चर्चा करेंगे। जय श्री राम।